त्रेता युक के रामायाड काल में हम लोगों ने जिन जटायू की कहानियों को अपने बच्चपन से सुना था उन जटायू के एक बार कानपुर शहर में दर्शन हो गए हैं कानपुर शहर में रविवार को आई ये तस्वीरें शहर में चर्चा का विशय बनी रही लोग ये कहते रहे कि रामायाड काल में जिन जटायू की बात सुनी थी इस बार एक विशाल जटायू रूपी पक्षी के दर्शन हुए हैं लोगों के बीच इस बात का कौतुहल बना रहा कि अब तक जिन जटायू को सिर्फ रामचरित मानस में या रामायाड सीरियल में देखा था इस बार उनके जैसा एक पक्षी उनके बीच में था दरसल उत्तर प्रदेश के कानपूर जिल्ले में बेना जहाबर इलाके में रविवार को कुछ ऐसी तस्वीरें सामने आई कानपूर के बेना जहाबर इदगा कब्रिस्तान के पास एक दुरलप प्रजाती का हिमालियन ग्रिफॉन गिद लोगों के बीच पहुँचा तो आम लोगों के बीच इसे देखने के लिए कौतूहल की स्थिती बन गई वन विभाग और पुलिस की टीमों को जैसे ही सूशना मिली अफसरों के बीच हड़कम पच गया पूढ़े गिद को देखने के लिए वन विभाग के अफसर पहुचे और इसके बाद इसे रेस्क्यू किया गया यह एक हट्टे से यहां बैटता था पता नहीं कहां से आया था और जब इसकी तरफ को हम लोग निगा डाली तो देखते रहे तो यह पकड़ने की कोशिस कर रहे थे मगर पकड़ में नहीं आया तो किसी तरकीब से आके नीचे गिरा तो हम लोगों ने उसको पकड़ा इसलिए कि इसके चोट चबेट ना ओवे और इस तरीके से उसको हमन वर्स में गीदड़ नहीं है और इस पे कई लोगों ने इनाम भी अख़वारों में सुना था में मगर इनाम इनाम की कुछ बात नहीं थी यह था गिद्देश से क्यों भागे कोई मुसीबत या कोई ऐसा मामला तो नहीं आने वाला है और जब मैंने गिद्द को देखा तो हम लोगों को बड़ी खुसी हुई कि हमारे देश के अंदर गीदड़ अभी हैं मौके पे मैजूद हैं ये लोगों की गलत सूचना है और गलत खबरे हैं इसलिए जो है हमने उसको पकड़ के साच्छा दिखाया कि ये उसको चोड़ पकड़ने के बाद बन विभाग गया पुलिस आई छेतरी बहुत सी मीडिया भाई हमारे आये और गीदड़ को बन विभाग के हवाले कर दिया लेकिन गिदद के विशाल पंखों को देखकर लोग हैरान रहे गए एक विशाल पक्षी जो बूढ़ा हो गया था इसकी उम्र को लेकर अंदाज लगाए जाने लग इस गिदड़ को फिलहाल 15 दिन के लिए क्वारिंटीन किया है अफसरों के मताबिक कानपुर में मिला ग्रिफान गिद हिमाले और तिबबत के इलाकों में पाया जाता है गिद्धो के इस प्रजाती को वन्यजीव संरक्षन अधिनियम 1972 के तहत संरक्षित किया गया है इसके